आज हम आपको फीट के बल लेट कर कुछ अभ्यासों को प्रेक्टीज कराएंगे। इन अभ्यासों को करने के लिए सबसे पहले आपने ऐसे फीट के बलती देल लेड़ जाते हैं। और सबसे बहला भ्यास हम करेंगे उतान पादासना, उतान पादासना को करने से जिन लोगों को बैली स्ट की समस्या होती है, कमर के आसपास स्ट बढ़ने की सिकायत होती है, कि तमस्या दूर होती है, इसके अलावाई हो भ्यास हमारे डाइजेसन से जुले समस्त विकारों को पूर्य करने के लिए बहुत अच्छा थ्याथ है सबसे पहले ऐसे ले जाते हैं और अपने तोम हाथों को ऐसे तरह से रख लेते हैं कि वपलेख संदर भटते हुए अपने दोमों को एसे ठक्षी दिंगिंगल में ऐसे उठा लेते हैं और कम से कम स्टाटिक में 30 से किन तक ऐसे ही होल्ड करके रखें हैं कि फिर स्वां छोड़ते हुए नीचे स्वांस अंदर भड़ते हुए अपने पैरों को ऐसे 30 डिग्री के एंगल पर उठाएं अब्यास को करते समय हमारे पेट पर अत्रीक दबाब पड़ता है जिसे इस अभ्यास को करने से हमारा पेट हल्का और नरम होता है 30 सेकिंद होल्ड करने के बाद फिर धिरे धिरे नीचे ऐसे ही सुतान पादासना को आप साथ से पांस बार कीजिए इसके बाद हम इसमें नेश्ट अभ्यास करेंगे आपने स्वांस अंदर भड़ते हुए अपने दोनों पैरों को ऐसे 90 डिग्री के एंगल में ऐसे उठा आपके दोनों पैर बिल्कुस दीदे रहें फाइब सेकिंद करूफने के बाद इसस्वांस छोड़ते हुए नीचे अपने हील को जमीन पर इस पर नहीं कराते हैं जमीन से फोर सो पर रखते हुए उपर शोड़ते हुए नीचे ऐसे ही से कम से कम आप 15-20 बाद स्वांस के स कि पहले ऐसे ही मध्यम गती के साथ करेंगे फिर आप इसे ती प्रतासे और स्वांस-प्रस्वांस के साथ करते जाएए अपिर अपने तो प्रक्राइब करें अधिया अगरू यजिया है है और फिर इसे और परों को ऐसे आगे से पीछे ऐसे ट्रैन साइब सी कीजिए लग्यास हमारे पेट के लिए हमारे पीट के लिए हमारे कमर हमारे पैरों के लिए बहुत अच्छा धियाद है ऐसे ही क्लॉकवाइज करने के बाद से भी दिशा में कर दोस्तों इसके बाद हम करेंगे ससांक भुजंग आशन को एक सांध प्रैप्रिस करेंगे के सबसे पहले आपने ऐसे ही बजातना पर ऐसे बैड़ जाते हैं स्वाख भठते हुए अपने दोनों इसे पर उठाईए ऑपने शांध को सब्ढूर जमीद हाते हुए कि आए इसे ही रुखें कि प्स्तवय बढ़ब आए ऐसे भुजंग आशन की पर आते हैं कि ऐसे किंदे के बाद पास्वात चोड़ते हुए ससांक आसम आइस ही इसे कम से कम पांच से च्छे बाद प्रस्वात के साथ करें करेंगे उतान सिसोसना ऐसे ही बचासला की पोजीशन पर ऐसे बैर जाते हैं कि अपने तोनों हाथों को ऐसे जमीन पर रखते हुए ऐसे सबसे पहरे केबल टॉक स्पीदी पर आते हैं और फिर इसके बाद आपने ऐसे डाउनों हाथ को हन्यों को जमीन पर ऐसे रखते हुए और फिर कम से कम टेंसे कित थाएसे गोल्ड कर के रखें। और फिर के बाद आपने अवहा को फिर को जमीन पर ऐसे रखते हुए ऐसे आपने सीर को जमीन पर एसे रख लें। और फिर अपने घुटनों को जमीन पर एसे रखते हुए अपने शरीर के बीच वाले हिस्से को आपने उपर की तरफ उठाते हुए अपने उप्री सरीर को आदे की तरफ क्रेच करते हुए एसे ही कम से कम ठटी से किसे ले कट्टू मिनरतर इस उतान सी सोसना की पोजिशन पर रहते हैं यहाद नारे उपरी शरीर और विखले शरीर को फ्रेट करता है और फिर उसके बार आपने फिर डाउनल्ड फेसिंग डॉप की पोजिशन पर आते हैं और फिसके बार आपने ऐसे लेक्स करते हैं